हेलो बच्चों, इस विडियो में हम चपाती चाट, पाई चाट के बारे में सीखेंगे चंदा और अपू मिलकर अचार बनाने का व्यापार शुरू करना चाहते हैं चंदा मुझे लगता है कि हमें पहले लोगों को कौन से अचार पसंद है इसका पता लगाना चाहिए आपू, चलो हम गाव वालों को पूच कर इसका पता लगा लेते हैं मैं एक कागस पर कुछ अचारों के नाम लिख लेती हूँ फिर हम जितने लोगों को वो अचार पसंद है उसकी संक्या इस तालिका में लिख लेंगे चंदा और अपू घर घर जाकर लोगों को कौन सा अचार पसंद है इसका पता लगाने लगे दिन के अंग तक उन्होंने सौ लोगों से उनकी पसंद पूछ कर अपनी तालिका पूरी कर लिए और चंदा के घर लोट आए अपू मैं तो दिन भार गाओं में घूम घूम कर ठक गई हूँ और अब इतने सारे अंक देखकर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्या कोई ऐसा तरीका है जिससे हमें ही की नजर में ये सारी जानकारी समझ में आ जाए हाँ चंदा हम इस जानकारी को चपाती चाट पाय चाट का इस्तमाल करके दर्शा सकते हैं ओफो अपू मुझे पहले ही बहुत भूख लग रही है और अब तुम ये चपाती चाट का नाम लेकर मेरी भूख और बढ़ा रहे हो ये चपाती चाट क्या है चपाती चाट के द्वारा हम जानकारी को सरल तरीके से एक गूला बना कर दर्शा सकते हैं चलो मैं तुम्हें ये बनाना सिखाता हूँ देखो हमने कुल सौ लोगों की जानकारी हासिल की है चपाती चाट बनाने के लिए पहले हम हर अचार को पसंद करने वाले लोगों की संख्या को सो से भाग करके भिन्न के रूप में लिखेंगे जैसे पचास लोगों को आम का अचार पसंद है इसलिए हम आम के अचार को पसंद करने वाले लोगों की संख्या को पचास भाग सो या एक बटा दो इस तरह से लिखेंगे ठीक इसी तरह से हम बाकी अचार को पसंद करने वाले लोगों की संख्या को भी सो से इस तरह से भाग करके भिन्न के रूप में लिख लेंगे लेकिन इन सभी भिन्न में कुल भागों की संख्या तो अलग-अलग है फिर हम इने कैसे दर्शाएंगे बिल्कुल ठीक हम इसे हल करने के लिए पहले हम इन सभी भिन्न के कुल भागों की संख्याओं का लगुत्तम साजा गुणज Lowest Common Multiple या सबसे छोटा साजा गुणज इस तरह से ढूंडेंगे इस तरह बीस इन सभी भिन्न के कुल भागों की संख्याओं का लगुत्तम साजा गुणज Lowest Common Multiple है अब हम इन सभी भिन्न को इस तरह से लिखेंगे ताकि इन सभी के कुल भागों की संख्या बीस हो जाए लेकिन हपू तुमने अब तक तो कोई भी चपाती नहीं बनाई घबराओ नहीं अब हम चपाती चाट की चपाती बनाने ही वाले हैं अब हम इस तरह का एक गोला बनाएंगे फिर हम इस गोले को बीस बराबर हिस्सों में बाटेंगे और अंत में हम इन भिन्नों के हिस्सों को चपाती चाट के उतने हिस्सों में रंग भर कर इस गोले में दर्शाएंगे ये हो गया हमारा चपाती चाट तयार वापू अब हम असानी से इन हिस्सों को देख कर पता लगा सकते हैं कि सबसे ज्यादा लोगों को आम का आचार पसंद है क्योंकि चपाती चाट के सबसे बड़े हिस्से में आम को पसंद करने वाले लोगों की संख्या है और इस सबसे छोटे हिस्से में मिर्ची के आचार को पसंद होने वाले लोगों की संख्या है इसलिए सबसे कम लोग मिर्ची के आचार को पसंद करते हैं और देखो अपू, आमला और गाजर के आचार के हिस्से बिलकुल समान नजर आ रहे हैं इसका मतलब इन दोनों आचारों को समान संख्या की लोग पसंद करते हैं बिलकुल ठीक चंदा, हमें सबसे पहले आम का आचार बेचना शुरू करना होगा चलो, हम अब कुछ खा लें, मुझे भी बड़े जोरों की भूक लगी है अपू और चंदा, अपनी असली चपाती खाने चली गए बच्चों, इस वीडियो में हमने चपाती चार्ट, पाई चार्ट के बारे में सीखा अगले वीडियो में हम कुछ दिल्चस्प उदाहरणों द्वारा इसके बारे में और जानेंगे